Hello student, welcome to my YouTube channel. और आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं class nine session number two verbal communication. तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम से मिल सके। और इसी के साथ में आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। अब हम बात कर लेते हैं सेशन नंबर दो, यहाँ पर लिखा है verbalcommunication. तो verbalcommunication क्या होता है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखा है कि verbalcommunication is the sharing of information by using word, यानी कि शब्दों का प्रयोग करके हम जो इन्फॉर्मेशन दूसरे साथ में शेयर करते हैं उसको हम बोलते हैं verbalcommunication. तो आगे लिखा है it is what most people use as a method of communication. तो सबसे ज़्यादा जो लोग जो उसे यूज़ करते हैं बात करने के लिए वो हमारा क्या होता है, verbalcommunication ही होता है। आगे लिखा है we will learn about non verbal and visual communication in the next session. जो हमारा नेक्स्ट सेशन आएगा वहाँ पर हम नॉन वर्बल और विजुअल communication को डिस्कस करेंगे। फिलहाल यहाँ पर हम जो डिस्कस कर रहे हैं verbalcommunication को डिस्कस कर रहे हैं। तो आगे देखते हैं क्या लिखा है, verbalcommunication is the important because if you do not use the right word you will cause confusion and you will not able to communicate what you want. कहने का मतलब ये है, अगर आप, आपको ये नहीं पता कि आपको कौन से वर्ड सही टाइम पे यूज़ करने हैं तो आपको क्या होगा, कन्फ्यूजन हो जाएगा, ठीक है, एक तरह से। आगे लिखा है the important form of verbalcommunication are given in table 1.2। तो यहाँ पर हमारी टेबल दी है 1.2 के अंदर, तो यहाँ पर बताया हुआ है कि आपको कौन से verbalcommunication यूज़ करने हैं किस टाइम पर, ठीक है। तो हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो नीचे की तरफ हम स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर टेबल हमारी दी हुई है, साथ में कुछ एग्जाम्पल बताए हुए हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उनके टाइप के बारे में। पहली टाइप आती है आपकी ओरल या फिर स्पोकन communication, ठीक है, यानी कि आप बात चाल से या फिर ऐसे ही लोगों से बात कर सकते हो, ठीक है। जैसे क्लास के अंदर दो स्टूडेंट आपस में बात कर रहे हैं तो वो किस में आ जाता है, ओरल में या फिर स्पोकन communication के अंदर। तो यहाँ पर लिखा है communication which involve talking, ठीक है, यानी कि ऐसा communication जिसके अंदर बातें करते हो हम, ठीक है। तो पहला एग्जाम्पल यहाँ पर बताया कि face to face conversation when you can see the listener, ठीक है, यानी कि कहने का मतलब यह है कोई अगर कोई वक्ता बोल रहा है या, या आपसे कोई फ्रेंड आपका बात कर रहा है, उसकी बातों को आप सुन रहे हो, साथ में आपको रिप्लाई कर रहे हो, तो वो किस में आ जाता है, ओरल या फिर स्पोकन communication के अंदर। दूसरा एग्जाम्पल यहाँ पर साथ में बताया हुआ है कि ग्रुप डिस्कशन इसका एग्जाम्पल हो सकता है, talking to family member at home, ठीक है, हम, हम अपनी फैमिली के अंदर किसी से बात कर रहे हैं, ठीक है। Conversation with public through speech, ठीक है, आप पब्लिक के अंदर बातें करो कि अपनी स्पीच के थ्रू, या फिर आप क्लास के अंदर बैठे हो अपने फ्रेंड से बात कर रहे हो, ठीक है। दूसरा एग्जांपल यहाँ पर हो सकता, यहाँ पर पहले एक फिगर के थ्रू बताया हुआ है, इसका एग्जांपल इस तरीके से हो सकता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं दूसरे एग्जाम्पल के बारे में, तो वो कैसे हो सकता है। तो टॉकिंग ऑन ए फ़ोन, यानी कि आप जब फ़ोन पे बात करते हो तो वो भी किसका एग्जाम्पल है, ये ओरल का एग्जाम्पल होता है, ठीक है। This is a personal and official communication, तो पर्सनल है और ऑफिशियल communication होता है। एग्जाम्पल के अंदर बताया हुआ है कि स्टार्ट कैसे होता है और एंड कैसे होता है। तो जब हम फ़ोन से बात करते हैं तो हमेशा कब स्टार्ट होता है, ग्रीटिंग वर्ड के स्टार्ट, स्टार्ट होता है, जिसको हम हेलो बोलते हैं, ठीक है।
Talking and listening to each other the conversation can end with thank you and bye. जो हम बातें जब हमारी पूरी हो जाती है या तो हम थैंक यू बोल देते हैं या फिर बाय भी कर सकते हैं, ठीक है। एक दूसरा एग्जाम्पल साथ में इन्होंने बताया हुआ है क्लासरूम के लिए, ठीक है। तो क्लासरूम टीचिंग, तो जैसे यहाँ पर बिजनेस डिस्कशन हो सकता है या पब्लिक स्पीच के अंदर आप कुछ किसी चीज़ों को समझा रहे हो तो वो भी किसका एग्जाम्पल हो जाता है, स्पोकन या फिर ओरल communication के अंदर, ठीक है। दूसरा यहाँ पर जो टाइप बताई हुई है रिटर्न के लिए बताई हुई है, रिटर्न communication क्या होता है, तो communication which involve written और टाइप वर्ड, यानी कि ऐसा communication जिसके अंदर हम शब्दों को लिखकर या फिर कोई लेटर भेजकर किसी को संदेश देते हैं, कोई मैसेज देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसके एग्जाम्पल बताए हुए, साथ में इसका इस तरह से नोटिफिकेशन बताया हुआ है कि सॉरी डायग्राम के थ्रू बताया हुआ है कि आप कैसे इसको आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो राइटिंग लेटर, नोट्स, ईमेल, तो ये सारे एग्जाम्पल किसके हैं, रिटर्न communication के अंदर, ठीक है। तो आगे देखते हैं, यहाँ पर दूसरा एग्जांपल बताया हुआ है कि आप व्हाट्सएप पे चैट करते हो या फिर किसी को मैसेज कर रहे हो तो यहाँ पर सारी चीज़ें बताई हुई है, तो इसका एग्जांपल हो सकता है इस तरीके से, या फेसबुक आप यूज़ कर रहे हो, ठीक है। दूसरा ईमेल यूज़ कर रहे हो आप, किसी को सेंड कर रहे हो कोई लिख कर, अपने फोटो हो सकता है उसके अंदर कोई वीडियो हो सकता है, तो वो भी किसके अंदर आ जाता है, आपका जो हमारा चल रहा है रिटर्न communication के अंदर, ठीक है। तो इसके एग्जाम्पल यहाँ पर बताया हुआ है, बुक हो सकता है, न्यूज़पेपर हो सकता है, तो इसके एग्जाम्पल यहाँ पर बता दिए साथ साथ में। तो आगे देखते हैं हम दूसरा, तो यहाँ पर हम देख लेते हैं अब एडवांटेज ऑफ verbalcommunication क्या होने चाहिए हमारे पास में, ठीक है। साथ में हम डिस्कस करेंगे डिसएडवांटेज के बारे में। तो यहाँ पर देखो एडवांटेज क्या है, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर एडवांटेज के बारे में कि एडवांटेज क्या होता है verbalcommunication के लिए। तो verbalcommunication इज ईजी, यानी कि जो सबसे आसान है verbalcommunication, एंड क्विक, क्विक का मतलब आपको तुरंत रिप्लाई मिल जाता है कि सामने वाला बंदा आपसे क्या कह रहा है, ठीक है। तो you can say what you want to, you want and get a quick response. जैसे आप दो फ्रेंड क्लास के अंदर बैठे हो तो बोले कि कल स्कूल आएगा, वो बोलेगा हाँ आऊँगा, ठीक है। तो वो भी क्या है, आपको तुरंत एकदम रिप्लाई कर रहा है, तो यानी क्विक रेस्पॉन्स आपको मिल रहा है और साथ में ईजी भी आपने उससे पूछा, उन्होंने तुरंत आपको रिप्लाई भी कर दिया, ठीक है। तो आगे लिखा है it is an easier form of communication when you have to exchange the idea, यानी कि सबसे आसान तरीका है जब आप दो या दो से ज़्यादा लोग या ग्रुप के अंदर बैठे हो, अपनी आइडिया को शेयर करते हो एक दूसरे, एक दूसरे के साथ में, ठीक है। तो you keep changing your communication as per the other person reply, यानी कि आप अपने जो कम्युनिकेट कर रहे हो लोगों के साथ में तो आप उनको चेंज भी कर सकते हो जैसे सामने वाले बंदे का रिप्लाई आता है, ठीक है। उसके उस पर डिपेंड करता है कि आपको क्या चेंज करना है उसके आगे, ठीक है। तो ये एडवांटेज है उसका। हम बात करते हैं यहाँ पर डिसएडवांटेज के बारे में। तो डिसएडवांटेज क्या हो सकता है, तो यहाँ पर लिखा है the most common disadvantage of verbalcommunication is the cultural difference between the sender and receiver of the information. यहाँ पर बताया जा रहा है कि अगर दो कल्चर है आपके, ये मान के चलो ईस्ट का कोई कल्चर है, ठीक है, दूसरा आपका वेस्ट का कल्चर है, तो वो उनमें आपस में समझने में अगर आपने कुछ उनको मैसेज सेंड करा या लिख के कुछ सेंड करा तो हो सकता है उनको समझने में प्रॉब्लम हो जाए, तो वो इसका डिसएडवांटेज हो जाता है, ठीक है। कोई सेंडर ने अपनी अपनी फेस्ट के बारे में लिख के भेजा बट उसको समझ में नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि लैंग्वेज का प्रॉब्लम हो सकता है वहाँ का, ठीक है। आगे देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा है, These difference may be due to the use difficult, uh, different language, inability to understand, uh, the co-, colloquial Phrase used by the other individual and the accent. तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, जो कि एक लैंग्वेज का मैंने आपको एग्जांपल बताया था कि लैंग्वेज हो सकता है कि दोनों की अलग हो, वे समझ ना पाए। दूसरा यहाँ पर बताया कोलोक्विकल के क्या आपको होता है, यानी कि उनकी जो लैंग्वेज है बोलने का जो तरीका थोड़ा अलग है, यानी कि वो फ्रेज यूज़ करते हो, कोई फ्रेज यूज़ ना करता हो, ठीक है, तो वो भी क्या है एक, एक तरह से यहाँ पर डिसएडवांटेज निकल के आता है हमारा, ठीक है। दूसरा in inability to understand the colloquial, इनके आपको जो यहाँ पर कोलोक्विकल जो आपके फ्रेज बताई जा रही है हो सकता है दूसरे वाला बंदा समझ ना पाए, ठीक है। आगे देखते क्या लिखा है, Since verbal communication depend on the word, sometimes the meaning become confusing and difficult to understand if the right word are not used. कहने का मतलब ये है communication जो हमारा है वर्बल वो डिपेंड करता है कि वर्ड पर या फिर हम किस सेंटेंस का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। कभी कभार ऐसा हो जाता है कि आप उसके अंदर कोई ऐसे वर्ड यूज़ कर लेते हो जो सामने वाले बंदे को समझ में ना आए या वो हो सकता है उसको डिफिकल्टी हो समझने में, ठीक है। तो, तो हो क्या होगा उसके, उसके अंदर क्या वो जो हमारा डिसएडवांटेज क्रिएट कर रहा है उस टाइम जो वर्ड, तो वहाँ पर क्या बन जाता है, डिसएडवांटेज बन जाता है verbalcommunication का। किस वजह से बना वो डिसएडवांटेज, उस पर्टिकुलर वर्ड की वजह से जो उस बंदे को समझ नहीं आया, ठीक है। अब हम बात करते हैं पब्लिक स्पीकिंग क्या होता है। तो पब्लिक स्पीकिंग के बारे में देख लेते हैं साथ साथ में। तो यहाँ पर बताया हुआ है कि public speaking in, uh, in speaking in front of a large group makes up most people nervous, ठीक है। आप किसी गैदरिंग के अंदर जाते हो, ठीक है, और अचानक आपको कहाँ पर बुला जाता है, स्टेज पर बुला लिया जाता है, कुछ आप अप-, अपने बारे में बताइए लोगों को, ठीक है। तो वहाँ पर आपको क्या होगा, बहुत से लोग वहाँ पर नर्वस जाके फील करते हैं, यानी कि थोड़ा सा उनको परेशान हो जाते हैं, ठीक है। किसी भी इस, आपको हो सकता है आपका कोई क्लासरूम क्यों ना हो उसके अंदर, ठीक है, चाहे आपका कोई सेमिनार हॉल क्यों ना हो, तो वहाँ पर बहुत से लोग क्या होते हैं, नर्वस हो जाते हैं। बट कुछ लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस होता है, हेजिटेशन बिल्कुल नहीं होती, वहाँ पर बोल लेते हैं, ठीक है। तो आगे लिखा है you can use the three P's, यानी कि अगर आपके अंदर ये सारी प्रॉब्लम आ रही है तो आप इन थ्री पी का यूज़ कर सकते हो। जैसे यहाँ पहला बताया प्रिपेयर, प्रैक्टिस एंड परफॉर्म, ठीक है। Method to get over your fear and become confident effective speaker. अगर आप इन तीनों पी को यूज़ करोगे तो आपको जो communication है, बातें करने का जो तरीका है, एकदम आपके अंदर क्या लाएगा, कॉन्फिडेंट लाएगा, और साथ में जो आपकी communicationskills है वो इफेक्टिव हो जाएगी, ठीक है। और साथ में आपको जो लोग हैं वो भी आपको सुनेंगे। तो this point are shown in table 1.3। तो टेबल के अंदर बताया हुआ है सारी चीज़ें, किस आपको किस तरह से प्रिपेयर करनी है, प्रैक्टिस कैसे करनी है और परफॉर्म कैसे करना है, ठीक है। तो पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर प्रिपेयर के लिए। तो यहाँ पर लिखा है थिंक अबाउट योर टॉपिक। तो सबसे पहले आपको डिसाइड करना होगा कि आपका टॉपिक क्या है, उसके बारे में आप सोच लीजिए, ठीक है। दूसरा लिखा है यहाँ पर कि think about your listener need to know about the topic, यानी कि आपको ये डिसाइड करना है कि आपका जो टॉपिक है उसमें लिसनर आपको क्या सुनना चाह रहे हैं, ठीक है। दूसरा लिखा है यहाँ पर तो think about the best way to make your listener understand your topic. तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि आपके जो लिसनर है तो आपको ये भी डिसाइड करना है कि ऐसा कौन सा तरीका है या ऐसा कौन सा बेस्ट वे है जिससे मेरे जो लिसनर है, सुनने वाले हैं मेरे टॉपिक को, ऐसा तरीका क्या है जिससे वो अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाए, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है कि write what you plan to say, और आपको ये भी ये लिखना है कि आप लोगों के सामने क्या कहने वाले हो, तो आपको उसको एक प्लान कर लेना है लिख कर, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं साथ में प्रैक्टिस के बारे में। तो प्रैक्टिस आप कैसे करोगे, तो practice by self your, sorry practice by yourself first, Talk in front of a mirror. तो आप प्रैक्टिस करने के लिए सबसे अच्छा तरीका क्या है, आपने कोई आपके घर के अंदर मिरर होगा उसके सामने आप प्रैक्टिस कर सकते हो, या फिर हो सकता है अपनी किसी फैमिली या किसी ब्रदर के सामने आप प्रैक्टिस कर लीजिए, तो वहाँ पर भी आपको क्या है प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर बताया हुआ है talk in front your family and friend and ask them what they think, speak clearly loudly at the right time या राइट स्पीड, ठीक है, नॉट वेरी फास्ट और वेरी स्लो। कहने का मतलब यह है कि आप जो भी बोलो एकदम साफ बोलो, किसी को ऐसा ना हो कि कंफ्यूज हो जाए और दूसरा जोर से बोलो, सबको आवाज़ आनी चाहिए, ठीक है। और अपना जो टोन है, बोलने का जो तरीका है, उसके अंदर एक स्पीड बना के ऐसे रखिए जो, जो, जो ज़्यादा तो फास्ट ना हो और ज़्यादा स्लो भी ना हो, ठीक है। यानी कि टोन बना के रखिए कि आपको कहाँ पर फास्ट बोलना है और कहाँ पर आपको स्लो बोलना है, ठीक है। अब हम बात करते हैं साथ में यहाँ पर जो दिया है परफॉर्म के बारे में, ठीक है। तो परफॉर्म आपकी क्या सोचते हैं, take a few deep breath if you are feeling nervous. आपको हो सकता है कि अभी जब आप स्टेज पे जा रहे हो तो आपको वहाँ पर थोड़ी परेशानी हो जाए, यानी कि घबराहट से हो रहा है, तो आपको क्या करना है, वहाँ पर एक अपनी एक डीप ब्रेथ लेनी है, ठीक है, गहरी सांस लेनी है, जिससे आपको जो फीलिंग आ रही है नर्वस की वो कम हो जाए, ठीक है। उसके बाद में think about what you prepared, और आपको सोचना है कि आप क्या क्या प्रिपेयर करके आए हो, और उसके बाद अपना जो कॉन्फिडेंट के साथ में लोगों के साथ में अपना स्पीकिंग या जो आपका जो टॉपिक है वो शेयर करना स्टार्ट कर दीजिए। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में जो बेल आइकन का जो बटन है उसको भी प्रेस करना, जिसको, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम से मिल सके। और इसी के साथ का आज टॉपिक को हम फिनिश करते हैं, मिलते हैं नए टॉपिक में नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए फिलहाल इतना ही, good bye and take care, thank you student.